इस पूर्ण पूर्ण करें आप लोग स्वागत आपका इंडिया के सबसे बड़े लाज़ेस प्लेट फॉर्म अप्र पर मैं आप ज्यान प्रिकास जाए आपके सामने हाजी हूं करेंट अफेर्स की क्लास लेकर 20 जून की तो जितने भी बच्चे देख रहा हैं सभी बच्चे एक बार जल्दी से वीडियो को सेर कर देंगे लाइक कर देंगे फिर मोग स्टार्ट करेंगे आज के सेशन को देखेंगे आज के बहतरी न्यूज और उससे जुड़े हुए सव पालों को सभी बच्चे एक बार जल्दी से जुड़ जाएं सभी बच्चे एक बार वीडियो को सेर करने और लाइक करने जल्दी से चलिए तो दोस्तों बात करता है इसके आगे तो याद रखें के दोस्तों यह जो 990 365 है यह चारल आपका एक मत्र शूर्ष से किसका लेट कर रहे हैं तो उसका जो general awareness section है उसके लिए आप इस चैनल पर आपको सारी चीज़ां मिलेगी like, daily current affairs आपको मिलेगा, daily statics जीके मिलेगा, उसके बाद modern history and culture मिलेगा, इंडिया और इसके neighboring countries मिलेंगे important scheme and dates और geography और economics related जो सवाल है या उससे related जो थियोड़ी है यह आपको available कराई जाएंगे, ठीक है, जब बात करता है दोस्तो इसके साथ ही हमारा current affairs intent है, SSE exam intent, defense exam intent, maths intent intent, reasoning intent, यह सभी channel भी है हमारे जिसमें की 10 minute में आपको कई सारे information available कराई जाते हैं, next look बात करता है दोस्तो मैं अपने बारे में अगर रुखता हूँ, तो मेरा नाम है ग्यान करकाज जा, मैं आपका general studies mentor हूँ, मेरा electronics and communication जीजमें बीटेक है, teaching experience है 7 years का, BPSC मैंस दो बार लिख चुका हूँ, interview एक बार दे चुका हूँ, और railway में आजे station master select भी हो चुका हूँ, आगे चलता है दोस्तो यहाँ पर आपको मिलेगा क्या, तो याद रखेंगे daily live classes मिलेगी, live test and quizzes मिलेगा, structured courses मिलेगा, और आपको इन सभी का unlimited access भी दिया जाएगा, इसके आगे की बात करा, दोस्तो तो आपको कैसे, unacademy subscription platform पर आपको कैसे, register करना है इसकी अगर बात करा है, तो याद रखेंगे दोस्तो इसके लिए आपको क्या करना है, unacademy learning app आपको install करना है, इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तो, अपना goal SSC exam select करना है, इसके बाद यह get subscription इस पर click करेंगे जैसे आप देखेंगे यहाँ पर 1 month का 3 month का 6 month का और 12 month और 24 month के subscription plan का यह price है एक month का 1200 है, 3 month का आपका 1000 per month है, 6 month का 800 per month है, 12 month का 500 और 24 month का 300 per month है यहाँ पर दोस्तों आप अगर beginner हैं तो आपके लिए 300 per month वाला plan सबसे best होगा और 500 per month अगर आपने पहले से preparation कर रखा है तो आपके लिए ये plan अच्छा है आपको क्या करना है एक plan select करना है इसके बाद continue करना है फिर उसके बाद क्या करना है आपको ये code लगाना है ये हमारा code है इस code को लगाते ही आपको क्या मिलेगा 10% का instant discount मिलेगा यानि कि जिसकी price 7200 है वो price आपको गट कर कितनी हो जाएगी 6480 यानि कि 300 per month से गट कर ये 270 per month का आपका हो जाएगा तो दोस्तो इसके बाद आपको क्या करना है पे करना है payment करने के बाद आप क्या कर सकते हैं जितने भी subscription plan के जो भी benefits है उसका लाग उता सकते हैं और याद रखेंगे 6, 12, 24 month का अगर आप subscription plan लेते हैं इसमें आपको दोस्तो कित्या मिलेगा no cost EMI का option भी available है ठीक है तो चलिए दोस्तो हम लोग बात करेंगे आज के news किया तो इस्टार्ट करते हैं आज के session को शिवम हापुर जी नमस्के मुखुल सरकार जी नजर एहमर जी, रवीना सर्मा जी, राहुल कोहली जी, धारा सिंग जी, बहुत अच्छे सभी बच्चे जल्दी से जुड़ जाएंगे वीडियो को सेर कर देंगे टियंगा वर्मा जी, आसीस कुमार जी, रजनी कुमारी जी, बहुत बढ़िया तो चलिए दोस्तों स्टाट करते है आज के सेसिन को जैसा रहे पहले हम लोग क्या देखते हैं इंपोर्टेन नीूस को देखते हैं और उसके बाद उससे सवावों को देखते हैं आज हम लोग दोस्तों कल के भी कुछ current affairs के news को देखेंगे और आज का तो हम लोग देखेंगे देखेंगे यान कि 19 और 20 जुन दोनों ही दिन के current affairs के session को देखेंगे हम लोग ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते है आज के session को पहला आज का news आपके screen के ऊपर यह रहा ICICI Home Finance Launched Surl, यहाँ पर याद रखेगा क्या Surl Affordable Housing Loan Scheme यानि कि ICICI Home Finance ने Surl नामर एक Affordable Housing Loan Scheme क्या किया launch किया ICICI Bank की बात करते है बिल्कुल राहूल कोली जी आज से आपकी continue classes होगी जब ICICI की बात करते है दोस्तों ICICI का पूरा मतलब होता है Industrial Credit Investment Corporation of India इसका headquarters कहाँ पर its headquarters in Mumbai यह चीज़ भी आपको याद रखना है ठेक है यह दोस्तों आज का पहला news था ICICI के बारे में आप लोग याद रखेंगे कि इसने सरल नामत Affordable Housing Loan Scheme क्या किया है लांच किया है Clear a point तो चलता है दोस्तों इसके बाद हम लोग अगले news की तरफ अगला news आपके स्क्रिन के ऊपर यह रा वालकन बॉजगिर याद रखेंगा वालकन बॉजगिर बहुत ही important news है दोस्तों यह very very important अभी आने वाले exams में यह आपका सवाल पूछा जाएगा ठीक है वालकन बॉजगिर becomes the first Turkish to be elected as the president of 75th United Nation General Assembly यानि कि जो वालकन बॉजगिर जो कि कहां से बिलॉग करते हैं दोस्तों याद रखेगा कहां से क्या है यह कहां से बिलॉग करते हैं तो तर्किस हैं यह याद रखेगा और इनको 75 United Nations General Assembly का क्या चुना गया है प्रसिडेंट चुना गया है याद रखना है इस चीज को जब United Nation की जब बात करते हैं दोस्तो United Nation का headquarter कहां पर है ता आप लोग जानते हैं इसकी अस्थातना कभूईतित ये भी आप लोग जानते हैं 24th of October 1945 That's why we celebrate या we observe 24th October में लोग क्या United Nations Day मनाते हैं आप लोग को कमेंट में बताना है United Nations के head कौन है या आप लोग को बताना है जल्दी से आप लोग जबाब दीजिएगा और दोस्तो जब बात करते हैं हम लोग इस टर्किस की जब टर्किस की बात करते हैं दोस्तो यहाँ का capital क्या है capital है दोस्तो अंकारा और capital यहाँ पर दोस्तो याद रखिएगा इसकी currency क्या है currency is lira ठीक है इस तर्किस को भी आपको याद रखना है और दोस्तो याद रखिएगा कि United Nations के जो head है उनका नाम है Antonio Guterres क्या नाम है Antonio Guterres जो दोस्तो कहां से belong करते हैं यह belongs from Portugal ठीके न पूर्टगाल से याद रखिएगा दोस्तो हमारे देश में आने वाले सबसे पहले बीदेशी भी कौन थे वो पूर्टगीज थे जो आये थे दोस्तो उसका नाम क्या था वासको डिगामा कहां पर आये थे आप लोग जानते हैं यह कहा पर आये थे 1498 में यह आये थे कहा पर काली कट काली कट के तट पर आये थे जहां पर किंग जूमोरिन ने इनका क्या किया था वेल्कम किया था इस तर्थे को भी आपने याद रखना है सबी बच्चे साथ साथ शेशन को सेर भी करते रहे, लाइक भी करते रहे, इस चीज़ को भी आपने याद रखेंगे, दोस्तों पुर्टगीज याद रखेंगे, आए भी थे सबसे पहले और गए भी थे सबसे बाद में, और इन्होंने दोस्तों जो अपनी कॉलोनी बसाई थी ना, वो कहां पर बसाई थी, गुवा में, यानि गुवा जब तक इंडिया में सामिल नहीं हुआ था, तब तक वो किसके पास था, तब तक वो पुर्टगालियों के या पुर्टगीस के ही कंट्रोल में हुआ करता था, इस चीज़ को भी आपको याद रखना है, ठीक है, बहुत बढ़िया, पुर्टगाल का जो राजधानी है, बिल्कुल सिवा महापुर जी लिस्बन है, आप बिल्कुल सही जवाब दे रहा है, आमिता जेना जी, गुड मारी, राहुल कोहली जी, रजनी कुमारी जी, बहुत बढ़िया, रवीना सर्मा जी, बारियो, चलिए ह जो प्राइम मिनिस्टर उन्होंने क्या कर दिया था, इस्तीफा दे दिया था, तो कुबाटक बोरो नौव को क्या किया गया, किर्गिस्तान का क्या बनाया गया, दोस्तों, वहां का प्राइम मिनिस्टर, यानि कि अंतरिम प्राइम मिनिस्टर इनको बनाया गया है, किनको क कुबा टब एक बारो नोव को इस चीज़ को याद रखेंगे अब बात करते हैं दोस्तों जब किर्गिस्तान की किर्गिस्तान का कैपिटल किदर है भाई आप लोग कमेट में बताइए फड़ा फट वर इस कैपिटल ऑफ किर्गिस्तान की राजदानी किदर है बहुत किर्गिस्तान का कैपिटल किदर है सभी बच्चों को बताना है बहुत अच्छे एलोर जी ने बिल्गुल सही जवाब दिया है इसका जो कैपिटल है इस बिसकेक है बिसकेक एंड यहां की करंसी क्या है करंसी इस याद रखेंगे करंसी सॉं यहां की करंसी क्या है दोस्तों इस कहल से एज सौंग। अच्छे ये आप लोग बताएं कि हमारे देश में गर्टा है प्राइम मिनिस्टर को अपॉइंट कौन करता है? फटावण जबाब दीजिएगा प्राइम मिनिस्टर को कौन अपॉइंट करता है? आप लोगो बताना है और दोस्तों, सेशन को आप लोग सेहर भी नर्हीं करते रहेंगे सभी लोग साथ-साथ अज प्राइम मनिस्टष गो कौन अलीज़ करता है हमारे देश में हमारा अपरचिन है आप से जड़ी से सभी ब tuition जबाब देंगे और सेशन को सेहर भी करते रहेंगे सभी लोग और दोस्तो आज आपकी क्लास भी होगी, साम में भी क्लास होगी 8 बजे, हिस्ट्री की क्लास चेक है, याद रखेगे का प्राइम मनेश्टर is appointed by ओ, याद रखेगे का दोस्तो प्राइम मंतरी को न्युक्त करता है इस चेसको याद रखेगे, अगले उसके तरफ चलते है माधव राव बलवन्त पाटिल याद रखेंगे, माधव राव बलवन्त पाटिल फॉर्मर लोक्षवा मेंबर and the founder of जनलक्षमी कोपरेटिक बैंक कौन सा कोपरेटिक बैंक याद रखेगा जनलक्षमी कोपरेटिक बैंक के founder जोने माधव राव बलवन्त राव और ये former लोक्षवा मेंबर ही भी राचुके है इनका क्या हो गया, निदन हो गया ये हैं, ये जो देख रहे हैं यही हैं माधव राव बलवन्त पाटे ये जनलक्षमी कोपरेटिक बैंक के क्या थे? founder थे, जब बात करते हैं दोस्तों कोपरेटिक बैंक की कोपरेटिक बैंक की जो structure होता है कोपरेटिक बैंक का दोस्तों याद रखेगा इसका full form होता है Primary Agriculture Credit Society क्या नम होता है इसका Primary Agriculture Credit Society इसके बाद दोस्तो डिस्टिक लेवल पर ये तो कहां पर होता है विलेज लेवल पर होता है डिस्टिक लेवल पर कौन सा होता है दोस्तो District Central Cooperative Bank यह DCCV जिसे हम लोग बोलते हैं और दोस्तो जो State Level पर होता है पूछ लेते हैं ठीक है ना याद रखिएगा जब बात करता है दोस्तों हम लोग यहाँ पर लोगसभा की लोगसभा के बारे में याद रखेंगे लोगसभा के लिए आर्टिकल कौन से है आर्टिकल 81 एड लोक्षवा की जब बात करता है वर्तमान में जो लोक्षवा में कुल सीटें हैं वर्तमान में कितनी है 545 लेकिन मैक्सिमम कितनी हो सकती है 552 लोक्षवा में दोस्तो सदस्य बनने के लिए जो नियूनतम आयूसीमा है वो कितनी है दोस्तो that is 25 years is the minimum age to become the member of लोक्षवा इस तर्के को भी आप याद रखेंगे ठीक है चलिए हमने बात करता है दोस्तो इसके बाद अगले मुद्वे के ऊपर चलते है नियॉक में रख दी है और इन्होंने दोस्तो Oxford University से इन्होंने क्या किया graduation किया ठीक है और दोस्तो इसके बाद इन्होंने अभी अभी एक क्या लिखा है एक novel लिखा इनका पहला novel है यह मेधा मजूनता ठीक है इनका पहला novel है क्या बहुत important यह book है आपके examination point of view से देखा जाए इस चीज़ को आपको याद रखना है चेक है चलिए तो दोस्तो इसके बाद मुद्व बात करता है इसके आगे अगले news की तरफ चलते है अगला news आपके इस्प्रेंट के ऊपर करनाटक का observes mask day on 18th zoom 2019 करनाटक के सरकार जीए देख रहे है यह दी यूरप्पा जी ठीक है यह नहोंने दोस्तो लोगों के अंदर awareness बढ़ाने के लिए जागरुकता बढ़ाने के लिए क्या बनाया 18 जून को mask day मनाया ताकि लोग mask लगा कर घर से निकला है लोगों के अंदर awareness हो कि mask के लगाने से क्या क्या benefit हो सकता उससे ठीक है इसको लेकर करनाटक ने कौन से डिमन है 18 जून को mask दिवस मनाया करनाटक की जब बात करता है तो उस्तो राजधानी किदर है बैंगलोर जिसे हम लोग क्या बोलता है जिसे हम लोग बोलता है गार्डन सिटी ऑफ इंडि भी है यही पर दोस्तो चिन्ना स्वामी स्टेडियम भी है इस चिसको भी आप लोग यादा है ठीक है हमारा प्रसने दोस्तों की जो करनाटक है करनाटक की गवर्नर कौन है आप लोग को इस गवर्नर ऑफ करनाटक का फड़ाब जवाब दीजेगा सभी लोग करनाटक के आगे नुद्दे की तिरफ चलेंगे। पहले आप दिविक बता हैं बहुत बढ़िया मुकुल सरकार जी, बीजु वाई वाला, बहुत बढ़िया। याद रखेंगे करनाटक के जो सियम है, बीजु वाई वाला। और यहाँ पर दोस्तों क्या है, यहाँ पर याद रखेंग कारगम नामत मृत्तिरी कहां पर होता है, इसी करनाटक का में होता है। अगले न्यूस के तरफ चलते हैं, इंडिया विंस, 184 आउट 192 वोट्स, तो एंटर यूएन सैक्यूरिटी कॉंसिल, जो यूनाटेट नेशन का जो दोस्तों यूएन सैक्यूरिटी कॉंसिल होता याद रखिएगा, इसमें टोटल जो सदस्य होता है, टोटल मेंबर कितने होता है, आप लोग जानता है, फिटीन होता है, ठीक है, जो इसमें नौन पर्मानेंट होता है दोस्तों, नौन पर्मानेंट कितने होता है इसमें, नौन पर्मानेंट दस होते हों और पर्मानेंट में भारत नहीं गया है, वो किस में गया हुआ है, यह किस में गया हुआ है तो याद रखिएगा, non-permanent सदस्य बना है, और दोस्तो unopposed group से इंडिया जीता है यानि कि इंडिया को टोटल 192 में कितने 184 vote मिले हैं, याद रखिएगा, और जो भारत है, इसमें प्रवेस करने कितनी, कौन सी बार प्रवेस किया है, 8 टाइम, 8 फी बार इसके United Nations Security Council में भारत प्रवेस किया है, इस जिसको आपको याद रहतना है, clear up point यह आता है और इसके जो permanent member है permanent member में कौन कौन है, याद रखिएगे France है, उसके बाद कौन है याद रखिएगे, रसिया है, रसिया के बाद क्या है, दोस्तो चाइना है चाइना के बाद USA है, USA के बाद क्यों है दोस्तो, यूँकि ये 5 countries हो है, वो UNSE के permanent उसमें क्या है, सामिल है, इस जिसको याद रखिएगे, भारत भी कई वर्सों से लगातार प्रियास कर रहा है, वो इसके permanent member में सामिल हो, बट जो हमारा bordering country जो है चाइना, चाइना बार-बार क्या करता है, चाइना बार-बार क्या करता है, इसके उपर क्या लगा देता है वीटो लगा देता है, क्या लगा देता है वीटो लगा देता है, भारत के सामिल होई की जब भी बात आती है, तो चाइना उस पर क्या करता है, अपना वीटो लगा देता है इस चीज़ को आपने याद रखना है टेक है, राहुल कोबली जी बिलकुल बन सकता है, लेकिन चाइना के उसके कारण, चाइना के वीटो के कारण भारत जो है, अभी तक इसका हिस्सा नहीं बन पाया है, ठीक है जब हम बात करता है, दोस्तो यहाँ पर एक बड़ाया वीटो पावर, जो वीटो पावर होता है, दोस्तो प्रेसिडेंट का राश्टुपती के वीटो पावर के लिए कौन सा अनुच्छेद है, आप लोगं को ये बताना है, दोस्तो, फटाबट आप लोग जवाब देंगे, ठीक है, फटाबट इसका आप लोग जवाब दीजिएगा, दोस्तो, सभी बच्चे, सभी बच्चे इसका जवाब देंगे, और वीडियो को दोस्तों सेर भी करते रही आप लोग, याद रखें कि यहाँ पर जो वीटो पावर है, दोस्तों, प्रेसिडेंट का, वो कि इसमें है, आर्टीकल 1, यानि कि आर्टीकल 111 है, इसमें वीटो पावर है, प्रेसिडेंट की बात कर रहे हैं, ठीक है, अगले न्यूस की तरफ चलता है, अल इंडिया फुटबॉल फेडरीशन, अल इंडिया फुटबॉल फेडरीशन, रिसेंटली रिकॉमेंडेट किया, भारतीय पुरो भारतीय कप्तान आयम विजियन को क्या किया है, रिकॉमेंड किया है, ये भी दोस्तों एक इंपर्टेंट नियूस है, इस चीज़ को याद रखेंगे, जब बात करता है दोस्ते यहाँ पर भारत के अंदर जो सबसे बड़ा नागरिक शम्मान है ना, उसका नाम याद रखेंगे क्या है, उसका नाम है भारत रत्ना, भारत रत्न के बाद दूसरा सबसे बड़ा नागरिक शम्मान क्या है, पद्म विभूशन, कौन सा है, पद्म विभूशन, इसके बाद याद रखेंगे क्या है, इसके बा 1954 भी हुई थी लेकिन याद रखेंगे दोस्तो 1978 में जो ये सम्मान जो 1978 से 1980 के बीच ये सम्मान नहीं दिये गए थे because कि जो जमता पार्टी की सरकार जब बनी थी तो उसने दोस्तों कहा था कि Article 18 का इससे क्या होता है violation होता है और आप लोग जानते Article 18 के अंदर क्या दिया गया है? Abolition of Titles की बात करी गई है Abolition of Titles यानि कि उपादियों के अंत की बात करी गई है इसी Article का हवाला देकर क्या किया जो जमता पार्टी की सरकार थी उसने क्या कर दिया दो साल तक इस Award को देना क्या कर दिया? बंद कर दिया था लेकिन फिर से इसे 1980 में क्या किया गया था, स्टार्ट किया गया था जब बात करता है दोस्तों सबसे पहले भारत रत्न की सबसे पहले भारत रत्न किसे मिला था, तीन लोगों को मिला था एक तो थे दोस्तों क्या, सी राजगोपादाचारी दूसरे किया थे डॉक्टर सुरॉपणली रादा गृष्णन और तीसरे क्या थे दोस्तू तीसरे का नाम था सीवी रमन इन तीनों को सबसे पहरी बार भारतीया क्या भारत रतना कुरसकार दिया रहा था जब हम लोग बात करते हैं दोस्तो फुटबॉल की फुटबॉल से दोस्तों संबंदित जो कप है याद रखिएगा संदोष ट्रॉफी डुरंड कप इन सभी का संबंद दोस्तों किस्से है फुटबॉल से है इस तर्चे को भी आप याद रखिएगा सभी को समझ में आ रहा है दोस्तों तो चलेंगा हम लोग इसके बाद अगले नियूज के तरफ अगला दूसरा किस का मुख्याल है National Institute of Virology का मुख्याल है National Cell Research Institute इसका भी मुख्याल है कहां पर रहें दोस्तू पूने में और आप Diamantun को यह भी याद रखना होता है कि 1 barrel में कितनी लिटर थेल होते हैं. तो याद रखींगे हैं, एक barrel में दोस्तों, याद रखना 159-L neters क्या होता है, ग्रू डाइल होता है, इस जीजिज को भी आपको याद रखना है. और cell की study को जैसा आप लोग बता रहे हैं cell की study को क्या कहा जाता है दोस्टो that is called cytology cell की study को क्या कहते हैं हम लोग cytology कहते हैं इस जिसको याद रखने और दोस्टो जितने भी petroleum exporting countries हैं उनका एक संगठन भी है जिसका नाम है OPEC OPEC या organization of petroleum exporting countries जिसका hit quarter किदर है दोस्टो जिसका hit quarter है Vienna, Austria में इस जिसको भी आपको याद रखना है और cell, cell की खोश करने वाले कौन जे दोस्टो cell की खोश करने वाले व्यक्ती का नाम था Robert Pook जैसा आप वो पता रहे हैं बिल्कूल सही बता है अब हम लोग बात करेंगे दोस्टो इसके अगले अगला न्यूस आपके स्क्रेंड की ऊपर मलियालम फिल्म डाइरेक्टर के आर सचिदा नंदन मलियालम फिल्म डाइरेक्टर के आर सचिदा नंदन पास्ट अवे यानि कि मलियालम फिल्म निर्देशक के आर सचिदा नंदन का क्या हो गया? निर्दन हो गया यहाँ पर मली आलम की जब बात करते है दोस्तों मली आलम कहां की भासा है ताब लोग जानते हैं कहां की भासा है यह केरला कहा का लेंग्वेज यह केरला वही केरला जहां पर कथक नित्य होता है और जहां पर दोस्तों क्या होता है कथक कली नित्य होता है और जहां पर दोस्त मुहिनी अट्टम नामप्नित्ती भी कहां पर होता है इसी केरला में साइलेंट वैली नैशनल पार्क भी दोस्तों इसी केरला में है इस जिसको आपको याद रखने है अच्छा बहुत बढ़िया रादर कोहन जी आपने बहुत बढ़िया डिपी लगा रखा है सलमान खांग का ठीक है चलिए अब बात करते हैं दोस्तों इसके बाद हो लोग इसके आगे अगले न्यूस के तरफ चलते हैं अगला न्यूस जेस डबलू सिमेंट बहुत किसे सौरफ गॉंगली को और किसे सौनील चैतरी इन दोरों को न्यूक्त किया है सौरफ गॉंगली के बारे में जानते हैं दोस्तों ये बीसी सी आई के क्या है प्रसिडेंट भी जानते हैं आप लोग और बीसी सी आई के सी यो कौन है सेक्रेटरी कौन है ये भी आप लोग चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके आगे अगले न्यूस की तरफ चलते हैं अगले न्यूस दोस्तों आपके स्क्रिंग को पर Veteran Economist and Member of the 10th Finance Commission BPR विट्थल बारू पास्डवेट 93 यानि कि वयोब्रिद अर्थसास्त्री और दसवे विट्थल बारू का 93 में क्या हो गया निदन हो गया यह जो दोस्तों 10th Finance Commission है 10th Finance Commission की जब बात करते हैं तो सबसे पहला तो हमारा प्रसने आपसे के 10th Finance Commission के हेड कौन थे आपको यह बताना है दूसरी बात आपको यह बतानी है कि Finance Commission के लिए कौन सा आर्टिकल है हमारे संभिधान के अंदर वर्तमान में जो दोस्तों वित आयोग है वो कौन सा 15 वित आयोग चल रहा है जिसके हेड कौन है दोस्तों N.K. Singh ठीक है और इनका जो रिकमेंडेशन होगा दोस्तों 2020 से 2025 के बीच में लागू किया जाएगा इस चीज़ को भी आपको याद रुखना है जब Finance Commission की बात करता है तो हर पांच वर्स पर रास्टपती यानि प्रेसिडेंट क्या करता है Finance Commission का गठन करता है इस चीज़ को जानते है Finance Commission के लिए बहुत बढ़ी है हमारी पास जवाब आ रहा है बच्चों का कि इस बच्चे जा रहा है Article 280 में Finance Commission की बात कर रहे हैं तो बिलकुल आप लोग सही बता रहे हैं कि Article 280 में ही क्या बात करी गई है Finance Commission की बात करी गई है दोस्तो हमारा दूसरा प्रशन है 10th Finance Commission के हेड कौन है यह आपको बताना है 10th Finance Commission के हेड कोन है पड़ा पड़ जवाब दीजिएगा 10th Finance Commission के हेड कौन है जल्दी से सभी बच्चे जवाब दे 10th Finance Commission के हेड कौन थे ठीक है फड़ावर जवाब है 10th Finance Commission के हेड कौन थे हमारे पास अभी तक जवाब आया नहीं है तो याद रखिएगा दोस्तो 10th Finance Commission के हेड है केसी पंत क्या नाम है उनका केसी पंत जो थे ये 10th Finance Commission के क्या थे दोस्तो हेड थे इस चिसको याद रखना है जो 14th Finance Commission थे उसके हेड कौन थे उसके हेड कौन थे दोस्तो वाई वी रेड़ी याद रखिएगा कौन थे है वाई वी रेड़ी वो 14th Finance Commission के हेड थे इस चिसको भी आपने याद रखना है 13th Finance Commission के हेड़ कौन थे तो विजए केल कर थे जब कि 12th Finance Commission के दोस्तो हेड़ कौन थे उनका नाम था सीरंगराजन हमारा प्रशन है आप से एक भूख है दोस्तो Who Moved My Interest Rate Who Moved My Interest Rate इसके दोस्तो लेकर कौन है Who Moved My Interest Rate यह जो किताब है इसके राइटर कौन है आप लोग को यह बताना है बिल्कुल केसी पंत is the right answer हमारा प्रशन है आप से कि जो Who Moved My Interest Rate इसके राइटर कौन है जल्दी से आप लोग जवाब दीजे सभी लोग है ना Who Moved My Interest Rate के राइटर कौन है सभी बच्चे सेशन जल्दी से जवाब दीजेगा इसका बिल्कुल पहले वितायोग के हेड कौन थे First Finance Commission के हेड थे दोस्तो केसी नियोगी जो पहला वितायोग था इसके हेड कौन थे केसी नियोगी इस चिसको भी आपको याद रखना है केसी नियोगी पहले वितायोग के हेड थे बहुत बढ़िया चलिए हम लोग बात करता है दोस्तो इसके आगे अगले नियोज की तरफ हमारा प्रशन अभी तरफ हमारे प्रशन का जवाब नहीं आया है ठीक है इसका आप लोग जवाब दीजिए सभी अभी तक हमारे पास जवाब नहीं आया है या नोट रगुराम राजन पहले भी मैं आप लोग को बता चुका हूँ फिर आपको बता रहा हूँ तो याद रखेंगे डी सुबारा क्या नामे उनका अगले नियूस की तरफ जाता है अगला नियूस वर्ल्ड सिकल सेल डे वर्ल्ड सिकल सेल डे ये कब मनाया जाता है दोस्तों ये मनाया जाता है 19 जून को इस चीश को याद रखना है वर्ल्ड सिकल सेल डे जो है दोस्तों ये मनाया जाता है 19 जून को जब सेल की बात करते है तो जो सेल है सेल की स्टड़ी को दोस्तों क्या कहा जाता है cell की study को हुलोग कहता है cytology cell जो है दोस्तों जब बात करता है cell की तुछ cell से याद रखें के दोस्तों cell की कोज किसने करी थी राबर्ट हुग ने लेकिन राबर्ट हुग ने दोस्तों जिस cell को खोजा था वो एक ऐसा एक dead cell था जब कि सबसे पहले Living Cell की खोज करने वाले कौन थे Antonio Valdeva सबसे छोटी कोशी का दोस्तों किसमे मिलती है तो आप दोख जानते है Mycoplasma नामक एक बैक्टेरिया में जबकि सबसे बड़ी कोशी का दोस्तों किसमे मिलती है Ostrich Egg में मिलती है हमारे सरीर के अंदर सबसे बड़ी कोशी का होती है जबकि हमारे सरीर के अंदर सबसे छोटी कोशी का क्या होती है Aspam यानि Sopranos होती है सबसे छोटी कोशी का होती है अब बात कहेंगे दोस्तों इसके अगले नियूस के अगले नियूस RIL RIL का मतरब है पर 11,00,00 करोड यानि कि 11,00,00 करोड के वैल्यू वाली सबसे पहली जो इंडियन कंपणी बनी है वो कौन सी बनी है दोस्तो रिलाइस इंडस्ट्रीज लिमिटेट इस और अवसो अवरी इंपोर्टेंट नीउस बहुत ही इंपोर्टेंट नीउस है इस जिस पाँ याद रखन यह तो रिलाइस इंडस्ट्रीज लिमिटेट है दोस्तो जिसका एंड़कोर्टर किदर है मुंबई में है याद रखिएगा यह दोस्तो भारत की मतलब पहली कंपणी बनी है जिसका दोस्तों बुल लिया जिसका वैल्यू कितना है यूस्टी डॉलर 150 बिलियन या लग बर 11 लाग करोन उपए क्लियर है पॉइंड या तक चलिए इसके बाद हम लोग चलते हैं अगले नियूस की तरफ अगला नियूस आपके स्क्रेंट के उपर यह रहाँ फ्रांस टू प्रोवाइड बहुत ही अच्छा सवान है फ्रांस टू प्रोवाइड लॉन ऑफ 200 मिलियन इसको पर रिस्पॉंस के लिए रांस है भारत को कितना करज देगा 200 मिलियन यूरो करज देगा इस चीज़ को आपको याद रखना है अब बात करता है दोस्तोव फ्रांस की जो फ्रांस है फ्रांस का कैपिटल तो आप लुक जानते हैं पारिस है यही पर दोस्तों OECD बोक यही पर आपका UNESCO का मुख्याले है यह पेरिश जो है दोस्तों सीन नदी के किनारे आप लोग यह भी जानते हैं सीन रिवर के किनारे जाई है यहां कि तो प्रेसेडेंट हैं Emanuel Macron है यह भी आप लोग जानते हैं लेकिन दोस्तों हमारा प्रशन है आपसे इंडिया और फ्रांस के बीच में कौन सी exercise होती है कौन सी exercise इंडिया और फ्रांस के बीच में होती है यह आप लोग बताना है जल्दी से आप लोग जवाबते हैं और दोस्तों आप लोग session को share नहीं कर रहा हैं तो जितने भी बच्चे देख रहा हैं सभी बच्चे session को share भी करते रही है समझ में आ रही है चीज़ है तो session को क्या करा है आप लोग सेर और like भी करते हैं ठीक है बहुत अच्छा है हमारा प्रशन है इंडिया और फ्रांस के बीच में कौन सी exercise होती है इंडिया और फ्रांस के बीच में कौन सी exercise होती है आप लोग को ये बताना है ठीक है हमारे पास जवाब भी आना सुन हो चुका है और बिलकुँ सही जवाब आ रहा है दोस्तों याद रचिएगा इंडिया और फ्रांस के बीच में एक होता है वर्वन और दूसरा कौन सा होता है दोस्तों याद रचिएगा दूसरा होता है गर्वड सक्ती कौन सा गर्वड सक्ती ये दूसरा exercise होती है ठीक है पहौर दंज ठीक है ठीक है ठीक है अब हमनों बात करता है अगे न्यूस की तरफ चलते हैं, फॉर्मर आर्बी आई गवर्नर उर्जित पतेल टु टेक ओवर एड शेयर्मन अफ एन आई एफ पी एफ पी जो मतलब आर्बी आई फॉर्मर आरबी आई गवर्नर उर्जित पतेल नाम आप लोगों ने सुना होगा, यह उर्जित पटेल शाहुआ निका जर्म याद रखी है काप वह था नायरोबी Kenya, इनका जर्म Kenya में हुआ था है ना और यह Kenya के बारे में जानते हैं आपको कि इस Kenya के जो गैपिटल है किदर अब है यह नायरोबी और नायरोबी में ही किसका मुख्याले आपको जानते हैं United Nation Environment Program का मुख्या ले है यह NIPFP क्या है दोस्तो National Institute of Public Finance and Policy यह दोस्तो संस्था है इस संस्था का चेर्मन न्यूट किया गी है इस चीज़ को आपको याद रखना है RBI की जब बात करते हैं दोस्तो RBI में गवर्नर कितने होता है एक ही होते है RBI में Deputy Governor कितने हो सकता है माक्सिमन कितने हो सकता है दोस्तों 4 हो सकता है 4 से अधिक नहीं हो सकते 4 से कम हो सकते RBI की अस्थापना याद रखियेगा दोस्तो RBI की अस्थापना 5 करोड रूपे के टेपिटल के साथ हुई थी कब 1. April 1935 आर्बियाई के जो पहले गवर्णर थे सर और स्पॉर्ड इसमिट थे जबकि पहले भारतिय गवर्णर जो थे उनका नाम था क्या उनका नाम था दोस्तों सीडी इसमुट वर्दमान में जो दोस्तों आर्बियाई के गवर्णर उनका नामे सकती कांगदास RBI की जो दोस्तो RBI का nationalization हुआ था था वो एक जनवरी 1949 को हुआ था जबकि RBI की जब बात करता है दोस्तो RBI का वित्तिय वर्स कब से कब तक होता है तो एक जुवाई से लेकर 30 जुन तक क्या होते है RBI का वित्तिय वर्स होता है इस जिसको आपको याद रखना है ठीक है अब बात करता है दोस्तो इसके आगी अगले news की तरह अब हमारे पास सवाल है सवालों की बात करेंगे इसके बाद दोस्तो यह आज की किया थे important news थे डीक है अब इसके हाद हम लोग किसकी चर्चा करेंगे सवालों की चर्चा करेंगे, तो सभी बच्चे एक बार जुड़ जाएंगे, फिर लोग क्या करेंगे, सवालों की तरफ नूप करेंगे, सेशन अच्छा लगा है, दोस्तों ताफ लोग सेशन को सेर भी करते रहें, लाइक भी करते रहें, और जो नए इस्टूटेंट यहाँ पर अबलेबल कराई साए, बिलकुल सिमा मापुर की माइकल पार्तरा बीपी कानून को महिस कुमार जैं और बिलकुल यह क्या है, डेप्टे गवर्नर है, प्ले रहें आपके, शरी, आज सामने होगी धर्मेंद्र बंसल जी, आज सामने 8 बजे होगी आपकी ख्लास, चीक है, और किसी का कोई डाउट यहाँ था, और किसी का कोई डाउट है तो फूच कीजिए, फिर आम लोग सवालों की तरफ मूव करेंगे, चलिए, तो मूव करें सवालों की तरफ, आप लोगो ने तना पढ़ लिया, और मैंने दोस्तों PDF भी डाला था किसमें, ग्रुप से जोडना चाता है ता आप attendant बस सर्च करेंगे तो आपको ग्रुप मिल जाए, अप सर्च करेंगे टेलीग्राम पर सबस्क्राइब कर सकते हैं, अब आप बात करता है दोस्तों आज के पहले सावाल, आज का पहला सावाल आपके इस pl इंडिया एक्स्टेंडेट फाइनसियल एड़ उपीज 2.33 करो तू कंस्ट्रक्ट सैनिटेशन फासलेटी इन पसुपतिनाथ टेंपल लोकेटेट इन विच कंट्री देखे मैंने पहले ही क्या बोला आज की न्यूस के तो सवाल देखे ही ने देखेंगे साथ ही जो पिछले सवाल को देखने वाले हैं ताकि आपका साथ साथ क्या होता है रिवीजन भी चलता है ठीक है मोतिलाल एंड सोलुड आलटन गेंटी देखें पॉलेटी सिमा मापुर जी कराऊंगा जैसे मुझा आज तो नहीं कल से मैं पॉलेटी के लैच्छिस भी लोगा आप टेंसन नही सब्सक्राइब करने के लिए कितना रुपया खर्च कर रहा है चुव पॉंट त्री करोड रुपेगा क्या दिया है मद़ किया है आप लोग जानता है दोस्तों यह जो कि है कहां पर है नेपाल में है और नेपाल का दोस्तों के दर काट मांडू इसे काट मांडू की जब ब South Asian Association for Reservoir Corporation, इसका इटपर्डर का आवर है, काटमांडू का ये जिस आप लोग साथे हैं, ठीक है, जब बर्मा की बात करते हैं, दोस्तों, बर्मा का ये वर्तमान में जो नाम है, ये क्या है, म्यामा, म्यामार की जब बात करते हैं, दोस्तों, इसका कैपिटल किदर है? Ng先食awa, एक गर्मा की करणसी के वर्तमा है, दोस्तों, क्या है? भूटां की वारे हैं, आप लोग जानते हैं, दोस्तों, b oyn 125वरं का कैपिटल, इसकी करणसी है, नर्कडू्टरों इसकी करणसी है, और तिब्बत के वारा में याद आखिए नसम उसको किस नाम से जानते हैं को सांगको के नाम से जानते हैं किसे तिब्बत में प्रह्मपुत्र को इस चीज़ को आप लोर जाते हैं तो प्रामिनिस्टर का नाम क्या है किपी सर्मा ओली इस दिसको भी आप जानते हैं भारत और नेपाल के बीच में जो एक्सरसाइज होता है दोसको क्या होता है भारत और नेपाल के बीच में कौन सा एक्सरसाइज होता है यह आप जानता है सुरिय किरन सुरिय किरन जो होता है भारत और नेपाल की बीच में होता है जबकि नेपाल और चीन के बीच में जो एक्सरसाइज होता है उसका नाम किया दोस्तु सागर माथा शागर माथा एक्सरसाइज किसकी बीच में नेपाल और चीन के बीच में होता है शागर माथा दोस्तो नेपल भी किसे कहता है क्याता कि का विस्षप की तो सबसे WORLD का जो सबसे highest peak है जिसका नाम है Mount Everest Mount Everest को भी नेपल भी किस नाम से जाना जाता है शागर माथा के नाम से जानता है इस चेज़σकों को यादना है Clear e point जाता है चलिए अब अब बात करता है दोस्तों इसके आगे अगले डियूस की तरफ चलते हैं अगले सवाल की तरफ आगला सवाल आपके स्क्रेंड के ऊपर यह आप Name the BCCI first Ombudsman who has got one year extension as ethics officer and ombudsman यानि कि BCCI के पहले लोगपाल का नाम बताएं जिसे नयतिकता अधिकारी और लोगपाल के रूप में एक साल का विस्तार मिला है P.K. Misra, V.K. Singh, Tarun Vizay या D.K.s हैं इसका अप्लुक जबा दीजिए बिल्कुल नजर आहमत जी Hand in Hand ये भारत और चीन के बीच में बने वाला exercise है इस चिसको आपको याद बहुत अच्छे बहुत अच्छे रादे मोहन जी बहुत बढ़िया रादे सियाम जी मुपल सरकार जी सभी लोग बिल्कुल सही उतर दे रहे हैं और दोस्तों शेसन को आप लोग क्या कीजी शेयर भी करते रहे हैं सभी चात कर शेसन को आप लोग लाइक भी करते हैं ठीक है चली इसका दोस्तों सही उतर क्या आप लोग को पता है इसका सही उतर क्या है इसका सही उतर है धीकेजन बी-सी-सी-ई के बादे में आप लोग जानते हैं, इसके head partner Mumbai, इसके head है, इसके जो president है, इसके जो secretary general है, उनकी जो secretary है, इनका नाम है, कौँ जैसा ये इसके secretary है, आगले सवाल की तरफ चलते हैं, What is India's ranking largest recipient of FDI in 2019 as per world investment report 2020, टीक है नगा, world investment report 2020, ये दोस्तों कौँ रिलीस करता है, ये रिलीस करता, अंक टेट, अंक टेट का मतलब कि United Nation Corporation for Trade and Development, ठीक है न, United Nation Corporation of Trade and Development, ये दोस्तों अंक टेट का क्या है, प्ला मतलब है, ये विस्वर निवेस report 2020, या कई बार आपसे ऐसे भी सवाल पूचा जाते है, ये वर्ल इनवेस्टमेंट रिपोर्ट किस agency के दुआरा जारी की जाती है, या रखिएगा, दोस्तों, world investment report ये आंक टेट के दुआरा जारी की जाती है, और इसमें भारत जो दोस्तों, FDI में, पूरे विस्वर ने भारत का जो रहें के, FDI के, मतलब recipient में, या रखिएगा, वो कौन सा अस्थान है, नवा अस्थान है, आपको ये बताना है, किस FDI में, recipient में, टॉप किस country ने किया है, FDI की जब बात करता है, दोस्तों, इसका पूरा मतलब होता है, foreign direct investment, क्या मतलब होता है, foreign direct investment, यानि जब किसी विदेशी के वारा, जब हमारे देश के अंदर, किसमे, manufacturing में, इविस्ट किया जाता है, उसे हम लोग क्या बोलता है, foreign direct investment, जब कोई विदेशी कमपनी, हमारे देश में आकर, नई कमपनी में विविस्ट करती है, तो उसे दोस्तों हम लोग green FDI करते हैं, और जब कोई विदेशी कमपनी, हमारे देश में आकर, पुरानी कमपनी में ही विविस्ट करती है, उसे हम लोग क्या क्याता है, दोस्तों, brown FDI करते हैं, इस जब को याद रखना है, ठीक है, यहाँ बर दोस्तों, जब बात करते है, इसमें जो top किया है, वो किस ने किया है, दोस्तों, USA ने किया है, इस जब को याद रखना है, इसका सही उत्तर क्या है, इस correct answer is, option 3, 9 is the right answer, शेशन को दोस्तों, आपको सेयर करते रही, सभी छाट्र, लाइक भी करते हैं सेशन को, next सवाव की तरब चलते हैं, अगला सवाद, which John of Indian Railway, has installed an automated ticket checking and managing access, आत्मा, machine, recently in नागपूर station, इसका आतुर जबात दीजेगा, FII होता है, सोभी डाल जेंगें जी, FII जो होता है, जब किसी विदेशी कमपनी के दुआरा भारत के सेयर मार्केट में जब निविश किया जाता है, तो उसे हम लोग FII या फॉरन इंस्टि ठीक है ना, FPI या FII कहा जाता है, उसे इस चीज़ को या जाता है, ठीक है, उसके लिए आप हमारी Economics की विडियो देख सकता है, उसमों मैंने सभी तत्यों को काफी अच्छे से डीटेल में बताया हुआ है, जब बात करता है दोस्तों ये नागपूर station में जो आत्मा अस्का पर का क्किया, ये दोस्तों किस जौन के अंदर आता है, Central Railway के अंदर आता है, Central John के अंदर आता है, और Central John का दोस्तों ये भी जानता है, ठीक है ना, और याद रखिए का दोस्तों जो आपका सबसे नया जो बना है, South Ooster Railway, जिसका 8 नागपूर दोस्तों विशाका पत्तनम म नागपूर कोई दोस्तों आप बोलते हैं इसका आप जवाब दीजिए, जवाब दीजिए इसका, कि नादपूर जो है किस नरी के गिनारे इस तित है, ठीक है? और औरेंज से याद रखें, कि औरेंज में aufagar Death? रूरेंज में centric acid होता है, कौन सा acid होता है, Tibetepte पोर्ट है कहां पर भारत का सबसे गहरा जो समुत्र पत्तन है दोस्तों सबसे जो डीपेस्ट पोर्ट है इंडिया का वो कौन से विशाका पत्तनम है विल्कुल इसे वायज़क भी खहते हैं चीक है नागपूर किस नरी के किनारे इस्तित है आप लों को यह बताना है रजली क किसका मुख्याले ये भी आपको बताना है फड़ावट जवाब दीजिए नागपूर के बारे में याद रखेंगे दोस्तों ये किस नरी के किनारे इनका नाम ही पढ़ा है क्या नागपूर नागपूर से याद रखेंगे किस नरी के किनारे नाग रीवर के किनारे इस्तित है और इस नागपूर में दोस्तों इसका मुख्याले है तो नीरी किसका मुख्याले है नीरी का मतलब क्या National Environment Engineering Research Institute ये इसका पुला मतलब है बहुत अच्छे अरपीता सरकार जी ने बिलकुल से युद्तर दिया है बिलकुल सभी बच्चे नागरी पर मुखूर सरकार जी बहुत बढ़िया सेशन को सेर करते रहा आप अगले सवाल पर चलते है अगला सवाल दा फोर्थ अडिशन ओप एसीन यूथ पारा गेम्स इस गोईन टो बी हेल्ड इं विच कंट्री इन दिसम सभी बच्चे इसका जवाब फटा फटा आप लोगों को यह बताया गया है मैंने दोस्तो गूत में आपका पीडियाफ सेर किया था उसमें सारे ये न्यूद जो है दोस्तो सारे न्यूस मैंने सामिल किया हुए है जिससे रिलिकेट सवाल है इससे ये पता चलेगा आप लो लोड करते छोड़ देते हैं यह इसका आप लोग जवाब दीजिएगा यह इसका दोस्तो कहा पर आई होने वाला है सभी पेहरेन में और सभी डेम की डिरन की दोस्तों दोस्तों आपनों जान रखे लिखे में माना आदा आप लाड़ान जैस तो अ राज मोहन बोहरा, who passed away in June 2020, is already known, राज मोहन बोहरा, जिनका जून 2020 में निदन होगी है, वो एक प्रशिद दैस है, एक्टर है, आर्बी परस्नल है, पैंटर है, या आर्किटेक्ट है, अगला सब आपके स्क्रिन के ओपर आ जुका है, इसका पुछ लात है, और शेशन को सेर क करते रहे हैं, लाइक करते रहे हैं, लाइक करते रहे हैं, लाइक करते रहे हैं, जादा से जादा आप लोग दोस्तों शेशन को क्या करें, सेर करें, राज मोहरा की जब बात करते हैं, इनको कौन सा चक्र मिला था, आपको ये बताना है, कौन सा इनको सम्मान मिला था, ये मारा कीद्टन क्या है और सपेने दोस्तों जो सबसे बड़ा संबाइन डिया जाता है और यह 1972 दोस्तों और यह दो सके आवफ्या था 10 को जो संमान मिला था उसका नाम क्या है महावीर चकर से इनने क्या किया गया था संभानित भी किया गया था इस चीज को लिए इस चीज के लिए इस चीज को भी आपको याद रखना है यानि कि Clara and the Sun नामक उस्तक के लेखक कौन है? Clara and the Sun नामक उस्तक के लेखक कौन है? तो याद रखिएगा. पढ़ा पढ़े सभी अभी हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा है. जल्दी से इसका आप लोग जवाब दीजिए. कि Clara and the Sun नामत उस तक के रेखर कौन है कुजाओ इसी गुरो बॉब डाइलन अलिक मुन्रो या पीटर हैंड के जल्री से इसका जवाब दीजिए रसा दीबर और इसी प्रकार दोस्त आप लोग शेजन को सेर करता हो तो साम में आपकी आठ बजाच इस्ट्री की क्लास होगी इस चीज़ को भी आपको याद रखना है ठीक है ना बहुत बढ़िया सिरुन हापुर जी बहुत अच्छे रज़ी कुमारी जी बहुत बढ़िया मुकुल सरकार जी रवीन सर्मा जी इस सवाल का जबाब दीजिया कलारा एंड़ सं आपर देखिए सं की बात करते हैं तो सं से यहाद किया कारत के अंदर सं जो है आर्थ का सबसे नीरेस्ट स्टार है कौन है सं यहाँपर एनर्जी किसके कारण यह भी आप लोग जानते है है Nuclear लिए कारण कार्ण है ना ना ऑगंगी संलें के कारण होता है और सब्सक्रार्थ को तक पुछता है वह इसके न फॉउ स्पीज़े लेकर को ने का हुओ इशभुरू उन्कों तो दोस्तो 2017 में क्या नहुंब फुरसकार भी मिल चुका है, इस चीज़ को भी याद रखेंगे, तो इसका correct answer सुभी बच्चों नहीं गरत बताया है, इसका correct answer है, दोस्तो option 1 is the right answer, ठीक है, अगले सवाल की तरब चलते हैं, अगला सवाल आपकी screen के ऊपर, यानि कि जो desertification और draft इसके लिए जो दोस्तो विश्वा दिवस मनाया जाता है, यह कम मनाया जाता है, जून 20 को, जून 18 को, जून 17 को या जून 21 को, जून 21 को दोस्तो आप लोग जानते हैं, कौन से दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड योगा डे, है ना, वर्ल्ड योगा डे, व उपसानते हैं, ठीक है, यहाँ पर जब बात करता है दोस्तो इस सवाल की, इस सवाल का सही उपतर क्या है दोस्तो, its correct answer is June 17, June 17 is the right answer, है ना, कम मनाता है इससे, June 17 को यह मनाया जाता है इस चीज़ को आपने याद रखना है, ठीक है, बहुत अच्छे, आगले सवाल की दरफ चल पर आपको यह बताना है, धाका की तब बात करते हैं, दोस्तो, यहाँ पर किसका मुख्या ले, यहाँ पर बिम्स्टेक का मुख्या ले, किसका मुख्या ले, बिम्स्टेक, बिम्स्टेक यानि क्या होता है दोस्तो, Bay of Bengal, इसका पूरा मतलब है Bay of Bengal, initiative for multi-sector, technical and economic cooperation, क्या दोस्तों 1906 में किस ने आगाखाँ साहब नी किसका दोस्तों क्या किया था किसकी अस्थापना करी थी Muslim League की संगहाई की जब बात करता है दोस्तों यह जो संगहाई है इसमें यहां पर दोस्तों किसका मुख्याला है NDV New Development Bank यजिसे लूग क्या बोलते हैं, Bricks Bank बोलते हैं, इसका मुख्याले, जब बात करते हैं तो इस तो hum Beijing की, यह जो position है दोस्तो यहाँ दाका कहा पर है दोस्तों बांगलादेस की राजधानी है वहां की करंसी टका है और भारत और बांगलादेस की बीच में कौन सा दोस्तों exercise होता है आपको ये भी बताना है which exercise is between India and बांगलादेस बहुत अच्छे रजली जी प्रेयंका वर्मा जी रादे मोहन जी यगवेंद्र सिंग यादर जी प्रेयंका वर्मा जी कवीना सर्मा जी बहुत बढ़िया हमारा दोस्तों एक क्रश्म को आप से कि इंडिया और बांगलादेस के बीच में कौन सा exercise होता ह International Solar Alliance के अगर बात करता है दोस्तों इसका याद रखेंगे कहां पर है इसका दोस्तों मुख्याले कहां पर है गुरू ग्राम में इस चिसको याद रखेंगे और भारत और बांगलादेस के बीच में जो exercise होता है उसका नाम के है दोस्तों संप्रीती क्या नाम है संप्रीती ब में किसका फूड अग्रिकल्चर और गिनाजीशन का मुख्याले है हेग में दोस्तों किसका मुख्याले इंटरनाशनल कोर्ट अब जस्टिस या फिर इंटरनाशनल क्रिमिनल कोर्ट इस दोनों का मुख्याले कहां पर है ग नीदरलेंड में वियना में दोस्तों किसका मुख किस नदी के किनारे इस्तित है ये दोस्तों इस्तित है किस नदी के किनारे हडिसन हडिसन रीवर की किनारे इस्तित है इस जिसको भी आपको याद रहना है ठीक है अब बात करता है दोस्तों अगले सवाल आपके इस्तिंड के ऊपर यह रहा विच स्टेइट हैज अब्जर्वड मास्क डे ओन जून 18, 2020 अब तो किसी कोई भी बच्चा यहां पर गलत नहीं करेगा क्योंकि अभी तो हम लोगोंने हाल नहीं इन सभी तुरत ही अभी इस न्यूस को पड़ा हुआ है यहां पर कोई भी बच्च गलती नहीं करेंगे आप लो करनाटक की बात करता है दोस्तों यहां पर बांदीपूर नैस्टनल पार्क यहीं पर दोस्तों याद रखिएगा बंगर गट्टा नैस्टनल पार्क यही पर दोस्तो राज इतना दिया नागर होल नैस्टन पार्क है इसी करनाटक में इस जिसको भी आपको याद रखना है तमिल नाडू की जब बात करता है दोस्तों तमिल नाडू में ही याद रखेगा भारत का सबसे पहला बायो स्फेर रिजर्व कौन सा नीलगीरी नीलगीरी operation där रिजर्व दोस्तों कहां पर इसी तमिल नाडू में पाया जाता है, इस जिसको याद रखना है, जिसकी अस्ताबना 1986 में हुई थी, जब बात करते हैं दोस्तों इसी तमिल नाडू में भरत नाट्यम नामक डत्य भी होता है, आंदर प्रदेश की जब बात करते हैं, यहां पर कुच्ची महाराष्टर की जब बात करते हैं इस पर डविटर मुंभई यही पर कौन सा लावनी और तमासा नामत प्रित्य होता है और इसी महाराष्टर में दोस्तो कौन सा लेक है आप लोग जानता है लो नार लेक जो है यह कहां पर है This is in महाराष्टर ठीक है शेशन को आपको दोस्तो शेयर करते रहे हैं, लाइक करते रहे हैं, बिलकुल करनाटक में याद रखिया कुंद्रे मुख, कुंद्रे मुख जो है दोस्तो, ये भी कहाँ पर एक कुंद्रे मुख नैस पर ये भी कहाँ रहे करनाटक में, और इसी करनाटक में दोस्तो याद र and highly ductile सबसे ज़्यादा ductile और सबसे ज़्यादा malleable जो दोस्तो धातू है वो कौन सी है old है इस चीज़को भी आप लो याद रखेंगे बिलकुस यह महापुर जी काला गोडा महुत सब मुंबई में होता है मुंबई situated on the bank of which river याद रखेंगा यह जो situated सबसे बड़ी जन जाती कौन सी है रटा से नहीं है कोई बता सकता है जल्दी से जबाब दीजी आप लोग इसी तरह दोस्तों शेशन को आप लोग share और like भी करते रहिए और आपकी सामने आज हिस्ट्री की भी class होगी दोस्तों याद रखेंगे तो हमारा प्रश्ण है आपसे बिल्कुल Aquarasia जो होता है गोर्ड में पूरी तरह गुल जाता है सिवाम आपुर जी वही Aquarasia जिसका निर्मान XCL और HNO3 उसको 3-1 में क्या करने से मिलाने से बनता है क्या Aquarasia याद रखिए वभारत की जो सबसे बड़ी जन जाती नहीं है यहाँ पर सभी बच्चे गलत जबाब दे रहे हैं गौन MP जो है MP के सबसे बड़ी जन जाती कह सकते हैं गौन को लेकिन भारत के सबसे बड़ी जन जाती गौन नहीं है That is the second largest tribe of India Second largest tribe है भारत की जो सबसे बड़ी जन जाती है न दोस्तो उसका नामे क्या भील याद रखिएगा क्या है भील तो ऐसी गलती नहीं करेंगे Sonu Dalton जन जी ने बिल्गुल सही जवाब दिया है ठीक है टोड़ा जन जाती कहां पर मिलती है तमिल लाड़ों में चीचु कापर केरल आंधर प्रदेश में डोंगरिया कौंद कहां पर दोस्तो ओडिसा में याद रखिएगा इसे प्रकार संथारी कहां पर मिलता है दोस्तो बंगाल और जारखेंड में ठीक है प्लियर पॉइंट सभी को समझ में आ रहा है ना ठीक है बहुत अच्छी अगले न्यूस की तरफ चलते हैं अगला सवाल आपके इस दिन के उपर वो हाज बिन रिएलेक्टेटेट अस प्रेसिटेंट आप सेबटी फिप्त युनाटे नेशन जैनरल असंबली फॉस्ट परसन अभी अभी इसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा है तो जल्दी से इसका आप लोगों जवाब दीजिए बिना कुछ सोचे आप लोगों को इसका क्या करना है जवाब देना अनुप पटेल जी रात में होती है क्लास उसकी चर्चा हम लोग करेंगा ठीक है आप लोग ये भी जानते हैं अगले न्यूस के तरफ चलते हैं बहुत बढ़िया रजनी कुमारी जी आप भी जारकंड से कहां से जारकंड में हो जारकंड से रहा है याद रिकिए वहाँ पर बेतला ने स्तनफार कर वहाँ पर हुंडरू जल प्रपात है स्वन रेखा नदी के ऊपर ठीक है ना बहुत बढ़िया सेशन को सभी बच्चे सेर भी करते रहिए दोस्तों सभी लोग सेशन को सेर और लाइक भी करते रहें ठीक है नेक्स्ट नीउस की तरफ चलते है वहाँ पर भूली एक जगह है जहां पर रेल्वे का मुख्याले भी है मतलब रेल्वे का ओफिस वगर है वहाँ पर तो मैं वहाँ पर गया हूँ अचा नजर रहमर जी भागलपूर से मैं भी भागलपूर में हूँ है ना चलिए इसका सही उपतर गया है दोस्ते इस correct answer is mega मज़ूंदार is the right answer इसमें बताने की भी कोई जरुवत नहीं है नेक्स अब लोग बात करते हैं इसके आगे आप लोग को अभी तीन-चार बार मैंने इन चीजों के बारे में बताया है इसके भार में बताया है आप लोगcandoo तर्फी की राजदानी और बुद्र करेंगे इसमें कोई भी बच्चे गलती नहीं करेंगे है ठेरान और रियाल यह दोस्तों कहा का है यह दोस्तों किसका इरान का यह कहां पर कहा का है इरान का है जब बात करते है एर्टेंस और दोस्तों यूरो ये कहा कहें ग्रीस का है ठीक है ग्रीस का और एर्टेंस में दोस्तों सबसे पहले क्या ओलंपिक केलों की सुर्वात हुई थी कब तो याद रखेंगे 1896 जबकि IOC Indian Olympic Committee इसकी अस्ताफने 1894 में वी थी जिसका हेट्वाटर दोस्तों कहा पर है लुसाने लुसाने सुटरलेंड में इसका हेट्वाटर है आयोसी का और इस IOC के हेड कोन है आप लोग ये बताना है वी इस हेड ऑफ आयोसी पडवड आप लोग कमेंट में बताएंगे ठीक है जलन्री से आप लोग कपड़ बताएंगे बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर अंकारेंड लेरा इस दर करिक्ट आटउर, दूसरा है डामस्कस और पउंड, यह कहा की राजदानी और कहा की मुद्रा है, आगलों को दूसरा यह बताना है ठीक है, दो सवाल इसके जो हेड़ है आइओसी के, उसका नाम है थॉमस बाच, तॉमस बाच यह कहा है गोस्तो यहां की क्या है इसके हेड है हमारा प्रिष्ट में डैमस्कस और पाउंड यह गोस्तो कहा की करंसी और कहा का कैपिटल है यह आपको बताना है डैमस्कस डैमस्कस और पाउंड जो है कहा कर आप लोगों को बताना है जल्दी से जल्दी से बताईए डैमस्कस और पॉंड यह कहां की करंसी है और कहां का ठीक है इतना मैं बता दे रहा हूँ महाँ पर एक प्रशुद दो क्या है दोस्तो और्गिनाजिशन है कातन की संगटे में जिसे हम लोग क्या बोलता है IS-IS इतना मैं बता सकता है IS-IS के बारे में जानते हैं Islamic State of Iraq and Syria यह दोस्तो IS-IS का पुरा मतलब और दोस्तो यहां पर यह जो Damascus और Pound है यह दोस्तो किसका Syria याद रखेगा क्या है दोस्तो Syria की राजदानी यह क्या Damascus ठीक है अगले सवाल की तरफ चलते हैं अगला सवाल आपके स्क्रिंट के उपर World went was World Crooked Godile Day Observed Annually यानि कि विस्व मगर मच्च दिवस प्रतिवस कब मनाया जाता है जून 15, जून 27, जून 18 या जून 17 को अगला सवाल आपके स्क्रिंट के उपर आ जुका है इसका आप लोग जवाब दीजिए 5 से 10 मिनट अभी आपके और क्लासे चलेगी 5 से 6 सवाल है लगबग 5 मिनट के आसपास आपके क्लास और चलेगी ठीक है इसका आप लोग जवाब दीजिएगा दोस्तों विस्व मगर मच्च दिवस कब मनाया जाता है 15 जून को 27 जून को 18 जून को और 17 जून ठीक है कल आपका पूरा डे में रिवाइस करवा दूँगा अभी तक जितने भी डेज है सारे डेज को कल रिवाइस करवा दिया जाएगा आप लोग चिन्ता ना करें जल्दी से इसका आप लोग जवाब दीजिएगा वर्ल्ड क्रोकोडाइल डे ये कब मनाया जाता है तो आप लोगों को पता होना चाहिए वर्ल्ड क्रोकोडाइल दे दोस्तों ये कम मनाते हैं ये मनाते हैं जून 17 को कम मनाते हैं ये जून 17 को और क्रोकोडाइल के हर्ट में कितने चेमबर होते हैं क्रोकोडाइल के हर्ट में कितने चेमबर होते हैं राहुल कोली जी, बहुत अच्छे, मुकुल सरकार जी, अनूप पटेल एस जी, क्रोकोडाइल के हर्ट में कितने चमबर होते हैं, हमारे पास जवाब आना सुलू हो चुका है, और बिरुबूल सभी छात्र, शानदार जवाब दे रहे हैं, कितने चमबर होते हैं, चार बहुत बढ़िया, बिलकुल सही उत्तर है, राहुल कोहली जी, रजनी कुमारी जी, याकवेंदर सिंग, यादर जी, प्रियंका वर्मा जी, वरेगुट, अगले सवाल की तरफ, which country will provide a loan of 200 million euros to India to support that is COVID-19 response, यानि कि भारत को किस देस में 200 million euros के मदद की बात करी है, अभी अभ भारत की बीच में दोस्तों कौन सा अभ्यास होता है, कौन सा यूद्ध अभ्यास होता है, ठीक है न, किसके किसके बीच में, भारत और USA की बीच में, भारत और फ्रांस की बीच में हम लोगो ने देखा वरूर और क्या गरूर सकती होता है, भारत और ऑस्ट्रेलिया की is the right answer. Next सवाल की तरब चलता है दोस्टों. अगला सवाल आपके स्क्रेंड के उपर. Which of the following company has partnered with करोड़ वैस्य बैंक for simpler and flexible financing scheme? याने कि भारत में से, निमलेकित में से, किस कमपणी ने सरल और लचीले विट कोसल योजनाओं के लिए करोड़ ग्वाइस्य बैंक के साथ भागी ताही की है. TVS Motors ने, Tata Motors ने, Honda Motors ने, या मारूती सुजुकी ने. अगला सवाल आपके स्क्रेंड के उपर आ चुका है. ठीक है न? बिल्कुल बिल्कुल राहूल कोहली जी बिल्कुल आप सही बता रहे हैं. ठीक है. बिल्कुल वज्र प्रहार भी होता है. किसके बीच में? बहुत अच्छे. बिल्कुल ठीक है. यहाँ पर जब बात करते हैं, इस सवाल को दोस्कों सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है मारूती सुजुकी इस्दार. राइट आंसर. और यादर कीगा करूड वाइस से बनक है, इसका हेटवाँ डीकौर कहां पर है, its headquarters isn't Karud. Karud कहां पर है? इसका हेटवाइट़ दोस्कों कहां पर है? करूड में है. इस इसको आपको याद रखना है करूड वाइस से बनक का. ठीक है? औरजित पटेल को रगुराम राजन को दी सुबा राओ गया बिम्मद जालान को छेक है जवाब दीजेगा इसको ड्राउल को लिजी सलेक्षिन लिजे बिल्पू दिलवा देंगे विदाओर सलेक्षिन कुछ भी नई सलेक्षिन लिजीए देला दोगा मैं आपको चेक है चलिए यहां पर बताईए Master Institute of Public Finance and Policy इसके अध्यक्ष ग्रोप में किसे निप्थ किया गया आप लोग जानते हैं और जित पतेल को ठीक है अभी अभी पड़ा रगुराम राजन ने दोस्तों कौन से किताब लिखा है अगले सवा की तरफ चलते है अगला सवा यानि कोबात बेक बोरोनोग तो निप्लिकित में से किस देश के कार्यवाहग परधान मंतरी के रूप में न्यूक्त किया गया है अजिप्ट का अजरबाइजान का उजवेकिस्तान का या फिर कर्विस्तान का फड़ाबड इसका आप लोग जबाब दीजिएगा क्या इसका सही उतर है ठीक है ठीक है बिलकुल कराएंगे सोनु जी जो पहले जितने भी आप बिलकुल टैंसर नहीं लीजिए ठीक है बिलकुल मैनत करते रहे हैं पूनम सिंग जी ठीक है अपको अपने पैसेंस के साथ अपना आपको 100% देना है ठीक है न आपको अपना क्या करना है 100% देना है ठीक है और सेलेक्शन बिलकुल होगा चिंदाना करें उसकी आप यहाँ पर जब बात करते हैं दोस्तों कुबत बैक बोरोनो इनको दोस्तों कहा का किर्विस्तान का प्राइमिनिस्टर निफ्ट किया गया है जहां का दोस्तों कैपिटल के है ठीक है न इजिप्ट का दोस्तों क्या है काहिरो ठीक है एजिसेंबल काहिरा कहते है और जो इजिप्ट है दोस्तों इसे क्या कहते है जल्दी से आप लोग इसका जवाब दीजिएगा इसके बाद आएगा दोस्टों हमारे कुजिशन अब देड़ अजो सांड में क्या इसू आ रहा है किया कुछ अजो ठीक है मैं सांड को देखता हूँ करवा दोंगा ठीक है उजबेकिस्तान का दोस्टों क्या है कैपिटल याद रखिएगा इसका है तासकंद तासकंद is the capital of उजबेकिस्तान इस जिसको आप याद रखिएगा ठीक है चलिए अब हम बात करते हैं दोस्तों आज क्तुन of the day अजर बैजान की राजधानी किदा है अजर बैजान की राजधानी किदा रही है आपनों को बताने है आज का कुर्शन अफ़ दे डे है फटा पट इसका जवाब दीजेगो आपने जब कीगाली की बात करते दिये कहा का कैपिटल रवांडा का कैपिटल है ठीक है आपको बताना है किसका अजर बैजान का कंपाला कहा का कैपिटल है दोस्ट आप लोग जानता है युगांडा का कैपिटल है कंपाला ठीक है कंपाला का कहा का कैपिटल है युगांडा का ठीक है और एडिस अड़ावाब स्क्धाद करो अजर बैजान का प्रेस दोस्तो ने तो चलिए दोस्तो आज के लिए हम लोग बस इतना ही रखेंगे आप लोग को दोस्टो सेशन अच्छा लगा है तो आप लोग क्या करेंगे इस सेशन को क्या करेंगे लाइक करेंगे, सेर करेंगे और यह तो आपका चैनल है Knowledge 365 इस चैनल को क्या करेंगे दोस्तो सब्सक्राइब भी करेंगे ठीक है ना और दोस्तो मेरा कोड है आप लोग याद रखेंगे ज्यान चैन यह कोड लगाना आप लोग नहीं गोलेंगी कोई भी सब्सक्रिपिशन जब आप खरीते हैं वहाँपर 10% के डिस्पॉंड के लिए कोड लगाना नहीं और टेलिग्राम चैनल है GSY ज्यान प्रकाजशा इसके PDF के लिए आप लोग ज्यान प्रकाजशा यह टेलिग्राम चैनल है इसे ज्वाइन कर लीजिए और दोस्तो ग्यान सर जैसे आप डालेगे टेलिग्राम लोग इस नाम से दोस्तो क्या है GSY ज्यान सर के नाम से टेलिग क्लास में साम में 8 बजे जिसमें लोग स्टार्ट करेंगे आज हिस्ट्री को हिस्ट्री को पूरा बेसिक से हाई लेवल तक स्टार्ट करेंगे ठीक है अनुप पटेल जी जल्द ही आपकी साइंस की क्लास भी करेंगी ठीक है जल्द ही साइंस की है नाइस पुरक्चित रहना है एंड सभी को बाई-बाई टेक केर एंड हावे बज्जे